Assalamu alaikum, this is Manzoor sir welcoming you again in the online classes of 10th mathematics. इस वक्त हम ARITHMETIC PROGRESSION चैप्टर पढ़ रहे हैं। EX. 5.2 का क्वेश्चन नंबर 9 हमें अब करना है। क्वेश्चन नंबर 9 में हमें दिया गया है कि एक ARITHMETIC PROGRESSION है, उसकी थर्ड टर्म, उसकी थर्ड टर्म 4 है, यानी टी थ्री फोर है, तो हम लिखेंगे टी थ्री इज़ फोर। उसके बाद उसकी नाइन्थ टर्म, उसकी नाइन्थ टर्म माइनस एट है, तो हम लिखेंगे T nine is minus eight. अब इसके बाद क्वेश्चन है कि विच टर्म इज़ ज़ीरो। आप ज़रा बताओ उस ARITHMETIC PROGRESSION में कौन सी टर्म ज़ीरो है, तो हम लिखेंगे T N. Suppose T N is zero, तो हम उसके बाद एन मालूम करेंगे। अगर suppose T N nth term zero है तो ये एन हम मालूम करेंगे कि एन क्या है, कौन सी टर्म। तो इसमें जब विच, विच वर्ड होगा, विच टर्म, इसका मतलब है कि आपको एन निकालना है। चलिए अब यहाँ पर हम लिखेंगे, देखिए ये पिछले क्वेश्चन की तरह ही क्वेश्चन है, अभी जो हमने पिछले, इससे पहले जो क्वेश्चन हमने किया क्वेश्चन नंबर 7, तो यहाँ पर भी आप लिखिए since T three, T three आपको दिया गया है, लेकिन आप टी थ्री की फार्मूला लिखिए A plus two D. T nine, T nine की फार्मूला है A plus eight D, so that implies T three, T three की जगह आप लिखिए ये, इसका मतलब हुआ कि A plus two D four है, क्योंकि टी थ्री फोर है ना, इसका मतलब हुआ कि A plus two D four है। अच्छा टी नाइन माइनस एट है, लेकिन टी नाइन फार्मूला के हिसाब से ए प्लस एट डी, उसका मतलब ए प्लस एट डी जो है वो माइनस एट है। अब ये रूटीन क्वेश्चन बन गया पिछले क्वेश्चन की तरह। इन इक्वेशन को आप सब्ट्रैक्ट कीजिए, इसमें से आप ए और डी निकालिए। चलिए सब्ट्रैक्ट के लिए हम इस ए को माइनस बनाएंगे, डी ए डी को भी माइनस और माइनस एट को प्लस एट। उसके बाद हम लिखेंगे subtracting, subtracting second from first we have a minus a zero, two D minus eight D minus six D is equal to four. जब माइनस एट सब्ट्रैक्ट करेंगे ये बन जाता है प्लस, तो four plus eight twelve, that implies d is equal to twelve divided by minus six, that is equal to minus two. तो इसका मतलब हुआ कि उस सीक्वेंस की कॉमन डिफरेंस जो है वो नेगेटिव है, माइनस टू। ओके, अब हमें क्या करना है, अब हम ये वाली फार्मूला यूज़ करेंगे, अच्छा, इससे पहले हम इस डी को इस फर्स्ट इक्वेशन में डाल के पहले हम ए निकालेंगे। तो putting this d, put d is equal to minus two in first we have. तो ए यहाँ पे ए रखिए प्लस टू, डी की जगह लिखिए minus two is equal to four. That implies a minus four is equal to four. Minus four को उस साइड लेते हैं, फोर माइनस फोर बन जाएगा plus four, four plus four eight. So therefore हम कहेंगे कि ए एट है और डी अभी जो हमने निकाला माइनस टू है। अब ये पिछले क्वेश्चन की तरह क्वेश्चन है कि आपको आप एंथ टर्म वाली फार्मूला यूज़ कीजिए, उसमें से हम एन निकालेंगे। Using formula, using formula nth term formula हम यूज़ करेंगे, ए एन या T n is equal to a plus n minus one into d we have. तो ए एन, चूंकि हमें क्वेश्चन है ना कि कौन सी टर्म ज़ीरो है, तो यहाँ पर हम ए एन लिख सकते हैं। तो ए एन की जगह हम लिखेंगे ज़ीरो। तो चलो zero is equal to a eight plus n हम मालूम करेंगे इंटू डी माइनस टू। तो यहाँ पे डैट इम्प्लाइज, अगर हम इस एट को पहले इस साइड लाते हैं, minus eight is equal to n minus one into minus two. अब इस माइनस टू को आप पिछले क्वेश्चनों की तरह जैसे मैंने सिखाया, इस माइनस टू को अभी आप इस साइड लाइए डिवाइड में, तो we will get minus eight divided by minus two is equal to n minus one. Minus minus cancel, two one jar two four jar, four is equal to n minus one, और we can say n minus one is equal to four. तो डैट इम्प्लाइज माइनस वन को आप इस साइड लाइए, n is equal to five. चूँकि एन फाइव निकलता है, इसका मतलब हुआ कि जो ज़ीरो आपको दिया गई दी गई थी टर्म वो वो फिफ्थ टर्म है, क्योंकि एन का वैल्यू हमें निकलता है यहाँ पे five. So therefore we can say therefore zero is the fifth. इसी फिफ्थ को हम आंसर बनाएंगे, fifth term of the given AP. ये इस क्वेश्चन का आंसर है। तो इसका आंसर मेन है ये fifth term, zero is the fifth term. अब इसके बाद क्वेश्चन नंबर अलेवन है, एक एपी यहाँ पे हमें दी गई है, द एपी इज, हम एपी पहले लिखेंगे। ARITHMETIC PROGRESSION है three fifteen उसके बाद है twenty seven, thirty nine, dash dash dash. एक ARITHMETIC PROGRESSION हमें दी गई है। अब क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन है कि बताओ इस ARITHMETIC PROGRESSION में कौन सी टर्म है जो फिफ्टी फोर्थ टर्म से वन थर्टी टू ज़्यादा है। कौन सी टर्म है जो फिफ्टी फोर्थ टर्म से वन थर्टी टू ज़्यादा है? तो यहाँ पर हम इस तरह से क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। पहले हम देखेंगे इसमें ए क्या है। इसमें ए थ्री है, D fifteen minus three that is twelve. अब इसके बाद हम लिखेंगे let, let T N be the term, be the term which is, which is one thirty two more than, more than fifty fourth term. हमें वो टर्म निकालनी है ना जो फिफ्टी फोर्थ टर्म से वन थर्टी टू ज़्यादा है, यानी उसका मैग्नीट्यूड फिफ्टी फोर्थ टर्म से वन थर्टी टू ज़्यादा है। तो सपोज वो टर्म है टी एन, सो देयरफॉर, तो इसका मतलब हुआ अगर हम मैथमेटिकली लिखेंगे टी एन जो है it is equal to T fifty four plus one thirty two. जो टर्म हमें निकालनी है वो फिफ्टी फोर्थ टर्म से वन थर्टी टू ज़्यादा है, तो उसको हम ऐसे लिखेंगे। अब यहाँ पर आप क्या कीजिए, इस टी एन की जगह आप लिखिए A plus N minus one into D is equal to fifty fourth term की जगह आप लिखिए A plus, fifty three D plus one thirty two. अब यहाँ पर देखिए ए और ए कैंसिल होगा, तो यहाँ पे क्या बचेगा, यहाँ पे बचेगा N minus one into D plus fifty three, fifty three D, N minus one into D is equal to, is equal to fifty three D plus one thirty two. तो यहाँ पे हम डी का चूँकि वैल्यू हमें पता है ट्वेल्व, तो डी को हम यहाँ वैल्यू दे सकते हैं, that implies N minus one into twelve is equal to fifty three into twelve plus one thirty two. तो we will get twelve, twelve into N minus one is equal to twelve into fifty three, twelve three jar thirty six, twelve five jar sixty और थ्री सिक्सटी थ्री प्लस वन थर्टी टू।
That implies 12 into n minus 1 is equal to 636 plus 132, 6 plus 2 8, 3 plus 3 6, 6 plus 1 7, 7 6 8। That implies यहाँ से ये 12 को यहाँ लीजिए, n minus 1 is equal to 7 6 8 divided by 12। Okay, तो यहाँ पे 12 से इसको आप डिवाइड कीजिए, ट्वेल्व सिक्स ज़ार सेवेंटी टू, वहाँ पे 4 बचेंगे, ट्वेल्व फोर ज़ार सिक्सटी एट। तो n minus one is equal to sixty four, that implies n will be equal to sixty four plus one, that is sixty five. तो ये हमारे क्वेश्चन का आंसर है। क्वेश्चन क्या था? क्वेश्चन था कि which term in the given AP is 132 more than fifty fourth term. Which term था ना क्वेश्चन, विच टर्म। तो जब आपने एन का वैल्यू निकाला 65, तो यही हम कहेंगे, हम कहेंगे 60, इसका मतलब हुआ कि सिक्सटी फिफ्थ टर्म इस गिवन एपी की पैंसठवीं टर्म है जो फिफ्टी फोर्थ टर्म से मैग्नीट्यूड के हिसाब से 132 ज़्यादा है। So therefore we will say the required term is sixty fifth term, sixty fifth term. तो ये इस क्वेश्चन का आंसर है।